सबको मेरी ओर से जय यीशु की। तो आज हम पहुँच चुके हैं प्रभु यीशु मसीह के दुख भोग के समय, यानी कि लेंट सीजन के तेरहवें दिन में। और आज की हमारी उपवास प्रार्थना और मेडिटेशन का विषय है Be Kind, दयालु होना। दयालु होने का मतलब ये नहीं है कि अगर हमें किसी का दुख सुनकर, उसकी तकलीफ़ देखकर उसके ऊपर दया आ रही है तो हम उसके लिए सिर्फ और सिर्फ प्रार्थना करें। प्रार्थना करना बुरी बात नहीं है, लेकिन प्रार्थना के साथ हम उसके लिए प्रैक्टिकल क्या कर सकते हैं ये मायने रखता है। और इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल हमें देखने को मिलता है पवित्र बाइबल में, जब प्रभु यीशु मसीह लूका रचित सुसमाचार अध्याय 10 में भले सामरी का दृष्टांत सुनाते हैं। प्रभु यीशु मसीह उसमें एक अच्छे पड़ोसी का दृष्टांत सुनाते हैं, लेकिन उसके साथ-साथ उसमें हमें उसका दयालुपन भी देखने को मिलता है। उसमें लिखा है कि एक आदमी यरूशलेम से यरीहो जा रहा था। रास्ते में कुछ डाकुओं ने उसे लूट लिया और उसे मार कूट कर रास्ते में ही अधमरा छोड़ दिया। जब उसे वहाँ रास्ते में उन्होंने छोड़ दिया तो एक याजक वहाँ से निकला, जिसने उसे देखा, लेकिन उसे ईर्ष्या करके, उसे घृणा करके वहाँ से आगे निकल गया। उसके बाद एक लेवी आया, उसने भी उसे देखा और उसे छेड़छाड़ के देखकर फिर आगे निकल गया। कुछ देर बाद वहाँ से एक सामरी निकला, उसने उसे देखा और उसके जख्मों पर पट्टी बांधी और उसे एक सराय में ले गया और वहाँ जाकर उसके मालिक को 2 दिनार दिए और उसे बोला कि अगर और भी पैसे की ज़रूरत पड़े, और भी रुपए की ज़रूरत पड़े तो मैं तुम्हें लौटते हुए उसे लौटा दूँगा। इस दृष्टांत से प्रभु यीशु मसीह उस धनी व्यक्ति से ये बताना चाहते थे कि एक अच्छा पड़ोसी कौन है जो अपने पड़ोसी से पूरे मन से प्रेम करे, क्योंकि प्रभु ने हमें सबसे बड़ी आज्ञा यही दी है। जब एक धनी व्यक्ति ने प्रभु से पूछा कि स्वर्ग राज्य में जाने के लिए मैं क्या करूं, प्रभु ने कहा सबसे बड़ी आज्ञा यही है कि अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम करना। तो इसमें प्रभु ने एक अच्छे पड़ोसी का एग्जाम्पल हमें दिया है, लेकिन इसके साथ-साथ हमें एक अच्छे पड़ोसी का दयालुपन भी देखने को मिलता है कि अगर हम एक अच्छे पड़ोसी हैं तो हम अपने भाई-बहन पर या हमारे कोई फ्रेंड सर्कल में, हमारे नोन में कोई ऐसा इंसान है जिसे हेल्प की ज़रूरत है, तो क्या हम उसके लिए अपनी काइंडनेस दिखाते हैं या सिर्फ हम प्रार्थना करते हैं? और जैसे कहा भी गया है कि helping hands are better than praying lips, वही है एक असली क्रिस्तीय जीवन। हमें प्रैक्टिकली उस काइंडनेस को दिखाना है, हमें अंदर से काइंड बनना है, हमें सिर्फ और सिर्फ प्रार्थना नहीं बल्कि प्रैक्टिकल भी करना है। अब सोचने की बात है कि जैसा कि प्रभु ने हमें दिया कि अगर तेरे भाई के पास कपड़ा नहीं है और तेरे पास 2 कुर्ते हैं तो उसमें से एक कुर्ता उसे दे दे।
ऐसे ही अगर कोई हमारा भाई है जो गरीब है, जिसके पास पहनने के लिए कपड़े नहीं हैं और वो कभी हमसे कपड़े मांगे या फिर उसके पास खाने के लिए भोजन नहीं है और वो हमसे खाना मांगे, तो हम उसे खाना और कपड़ा देने के बजाय उसी समय उसके लिए प्रार्थना करने लग जाएं, तो उसके मन में आपके लिए कोई ग्रैटिट्यूड नहीं रहेगा या हमारे लिए कोई ग्रैटिट्यूड नहीं रहेगा। प्रार्थना करने की बजाय अगर हम उसकी हेल्प करें, हमारे पास ढेरों कपड़े रहते हैं पहनने के लिए, अगर उसमें से हम एक या दो भी उसे दे दें, वो है रियल काइंडनेस। ये है काइंड होना, दयालु होना, जो कि प्रभु हमसे चाहते हैं। तो आज की हमारी प्रार्थना का यही विषय है, Be Kind, दयालु होना। तो चलिए प्रभु से प्रार्थना करते हैं कि प्रभु हमें भी अपने तरह और जैसा कि आपने हमें भले सामरी के दृष्टांत से सिखाया, वैसे ही हम भी अपने जीवन में दयालु बन सकें। तो चलिए प्रार्थना करते हैं। सर्वशक्तिमान पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं इस समय के लिए, आज के दिन के लिए जो आपने हमें दिखाया है। और प्रभु हम आपका धन्यवाद करते हैं आज की इस उपवास प्रार्थना और मेडिटेशन के विषय के लिए, जो है Be Kind, दयालु होना। प्रभु हम जानते हैं कि आप हमसे कैसा जीवन चाहते हैं। आप चाहते हैं कि हम प्रैक्टिकली काइंड बने, हम प्रैक्टिकली दयालु बने। होने दे खुदावंद कि आपका पवित्र आत्मा हमारी मदद करे, हमारी सहायता करे, आपके जो वचन हैं उसके ऊपर प्रैक्टिकली प्रैक्टिस करने में हमारी अगुवाई करे, क्योंकि आपका पवित्र आत्मा आपने हमें हमारी सहायता के लिए दिया है, हमारे सहायक के रूप में दिया है। जैसा कि आपने हमें भले सामरी के दृष्टांत में सिखाया है, वैसा ही हम भी बन सकें। और जब कभी भी हमारे भाई या बहन को या हमारे नोन में यानी कि हमारे पड़ोसी को किसी तरह की भी हेल्प की ज़रूरत पड़े, तब हम उसकी मदद कर सकें, हम दयालु बन सकें। इस प्रार्थना को हम आप ही के इकलौते पुत्र हमारे उद्धारकर्ता यीशु क्रिस्त के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। तो यही है हमारी आज की उपवास प्रार्थना और मेडिटेशन का विषय। इस पर मनन करें, प्रभु आपके साथ है। God bless you all.